दोस्तों, कल मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो लाई थी KTM Duke 200 को लेकर कि क्यों इंडियन मार्केट में KTM Duke 200 इतनी ज़्यादा ज़्यादा सेल होती है, लोग KTM Duke 200 को इतना ज़्यादा क्यों पसंद करते हैं। ऐसे आपके जितने भी सवाल थे मैंने आपको बताया था, तो आप लोगों ने इस वीडियो को काफ़ी प्यार दिया, उसके लिए thank you so much. दोस्तों, आज की इस वीडियो में ये बात करने वाले कि लोग KTM Duke 250 को क्यों इतना पसंद करते हैं। अगर Duke 200 को लोग पसंद कर रहे हैं तो भाई 250 को क्यों इतना पसंद करते हैं। तो आज की वीडियो होने वाली Duke 250 पे। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं KTM Duke 250 के प्राइस के बारे में कि KTM Duke 250 आपको क्या प्राइस देखने को मिलती है। दोस्तों, ये on road price around Indian market में लगभग two lakh seventy eight thousand, दो लाख अठहत्तर हज़ार रुपये के आसपास की जो है ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। आप लोगों को क्या इसका मतलब क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ यार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब अपनी KTM Duke 250 के बारे में कि लोग इसे इतना पसंद क्यों कर रहे हैं। दोस्तों KTM Duke 250 Indian market में पसंद करने का सबसे बड़ा कारण है दोस्तों इस बाइक का लाइट्स। देखिए आपको पता है कि KTM Duke 200 में अभी अभी लाइट आई है। जी आप देख पा रहे हैं मतलब LED light अभी अभी लाई गई है कंपनी की तरफ से, ठीक है। नो डाउट लाइट दे दी कंपनी ने, ये बड़ी बात है, लेकिन इन्होंने भाई ऑब्वियस सी बात है अच्छा काम किया। लेकिन आपको बताना चाहूँगा KTM Duke 250 में पहले से LED light आ रही है, तो KTM 250 का एक सबसे बड़ा कारण है इस बाइक को ख़रीदने का इसकी लाइट्स। और ये अभी भी रीज़न है, ऐसा नहीं है कि पहले रीज़न था, ये रीज़न आज भी है। आज भी लोग इस वजह से इसे काफ़ी पसंद करते हैं। तो सबसे बड़ा पहला जो रीज़न है दोस्तों इस बाइक को लोगों को पसंद करने का वो है इसकी लाइट्स। दोस्तों नेक्स्ट रीज़न है इस बाइक की पावर। आपको बता दूं KTM Duke 250 Indian market की सबसे ज़्यादा पावरफुल बाइक है। जी हाँ, जितनी पावर आपको KTM Duke 250 में देखने को मिलती है उतनी पावर आपको किसी और 250 सेगमेंट में नहीं मिलती। सबसे ज़्यादा पावर आपको 250 में देखने को मिलता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों, लोग KTM Duke 250 को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। और क्यों नहीं करेंगे भाई, बाइक है भी तो इतनी अच्छी, ठीक है। नेक्स्ट रीज़न है दोस्तों इस बाइक का लुक। अब आपको बताना चाहूँगा दोस्तों KTM Duke 250 का जो डिज़ाइन एंड जो लुक है वो भी काफ़ी अच्छा निकल के आता है। और ऑब्वियसली बात है आजकल की जो यंग जनरेशन बॉयज़ है भाई, उनको डिज़ाइन एंड लुक तो चाहिए ही चाहिए। तो इसका डिज़ाइन, इसका जो लुक इतना अच्छा है, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और मेरे हिसाब से दोस्तों क्यों नहीं पसंद आएगा भाई, बाइक है तो अच्छी और लुक भी अच्छा है तो लोगों को पसंद क्यों नहीं आएगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है, लोग इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हुए इसका डिज़ाइन। बात करें इसके नेक्स्ट रीज़न के बारे में दोस्तों, तो है इस बाइक की सस्पेंशन। KTM Duke 250 में आपको जो सस्पेंशन देखने को मिलता है वो सबसे बेहतरीन सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। चाहे आप डोमिनार 250 से कंपेयर कर लो, चाहे आप जिक्सर 250 से कंपेयर कर लो, आप किसी भी 250 सेगमेंट बाइक से कंपेयर कर लो, Duke 250 में जितने अच्छे आपको सस्पेंशन देखने को मिलते हैं वो आपको किसी और ब्रांड में नहीं मिलेगी, किसी और ब्रांड की 250 जो और किसी और ब्रांड की 250 बाइक में नहीं मिलता। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों, लोग इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। और मेरे हिसाब से दोस्तों भाई रीज़न होना भी चाहिए कि सस्पेंशन इसके हैं बहुत अच्छे हैं। नेक्स्ट रीज़न है दोस्तों इस बाइक की ब्रेकिंग।
KTM Duke 250 में आपको जो ब्रेकिंग देखने को मिलती है वो बहुत ही तगड़ी देखने को मिलती है। इसमें आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है। इसमें आपको फ्रंट में 320 mm की प्लेट मिलती है, तो इसका भी एक एडवांटेज है, 320 mm की प्लेट है। साथ में इसमें दोस्तों आप लोगों को dual channel anti lock braking system है, फोर पिस्टन कैलिपर्स है। ब्रेकिंग भी इस बाइक की बहुत तगड़ी है। ब्रेकिंग इतनी अच्छी होने की वजह से भी लोग इसे काफ़ी ज़्यादा जो है पसंद कर रहे हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों इस बाइक को, इस बाइक का पसंद करने का। नेक्स्ट रीज़न है दोस्तों इस बाइक का पसंद करने का, जो कि सबसे बड़ा कारण है, वो है दोस्तों one of the best 250 segment in Indian market. अगर आप 250 सेगमेंट में कंपेयर करते हैं तो ड्यूक 250 एक बहुत बेहतरीन बाइक है। आप किसी भी चीज़ से कंपेयर कर लीजिए, चाहे वो डिज़ाइन हो, चाहे उसका पावर हो, चाहे उसका लाइट हो, चाहे उसके सस्पेंशन हो, ब्रेकिंग हो, सारी चीज़ें आपको 250 में बहुत अच्छी देखने को मिलती है। इस वजह से लोग इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं और काफ़ी ज़्यादा इसे परचेज़ करते हैं, यानी कि ख़रीदते हैं। बाकी दोस्तों ऐसे और भी रीज़न है। लास्ट रीज़न है ईजी टू मेंटेन। देखिए KTM की बाइक ईजी टू मेंटेन का भाई दो मतलब आप चीज़ें हैं, पहले उसको आप समझिए। पहली चीज़ ये है कि भाई easy to maintain in the sense ये नहीं कि सिर्फ प्राइस में मतलब कम प्राइस में पार्ट्स मिलता है। ईजी टू मेंटेन का मतलब ये होता है कि पार्ट्स हमें जगह जगह मिल जाता है। एंड KTM की बाइक्स की जो पार्ट अवेलेबिलिटी है ना वो काफ़ी अच्छी है, सभी सभी जगह जो है पार्ट्स उसके मिल जाते हैं। इस वजह इस वजह से दोस्तों जो है Duke to Duke two fifty या KTM की कोई भी बाइक आप लें तो मुझे अच्छी लगती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है, लोग लोग इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं और इसे खरीदते हैं। तो ये सारे कुछ रीज़न थे। बाकी आपको कोई और रीज़न पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। सो उम्मीद करता हूँ छोटी सी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छा लगी लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।